कहते हैं हमेशा पॉजिटिव चीज पे काम करना चाहिए, तो आज हमारे पास एक बिल्कुल बैंकों के लिए एक पॉजिटिव खबर है। आ, खबर यह है कि आ, बैंकों को स्पेशली एसबीआई, कैनरा और पीएनबी बैंक हैं जिनको 16,000 करोड़ के आसपास का पेमेंट मिलेगा। ये पेमेंट जो आईएलएफएस में जो उनके पैसे फंसे हुए थे वो पैसों अब आईएलएफएस उनको पहले देने जा रहा है। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा, 2018 में जब आईएलएफएस स्कैम ब्रोकआउट हुआ था तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने एनक्लैट में एक एप्लीकेशन लगाई थी कि जब तक हमारा लास्ट कंपनी का रेजोल्यूशन नहीं हो जाता तब तक हम इसका पैस, इस किसी को पेमेंट नहीं करेंगे। लेकिन अब एमसीए और नए बोर्ड और आरबीआई ने एक, एक मीटिंग की थी दिसंबर 21 को, उसके बाद ये डिसाइड किया है कि हम जो प्री पेमेंट करेंगे और जो प्री पेमेंट होगा वो करीबन 16,000 करोड़, करोड़ का होगा, जिसमें से 10,900 करोड़ के आसपास जो है वो कैश पेमेंट होगा इन बैंक्स को, और साथ ही इकतीस मार्च 2022 से पहले आईएलएफएस अपना जो इन्विट्स लेकर आ रहा है उसकी 5,700 करोड़ के आसपास की यूनिट्स दी जाएंगी। और इसके साथ साथ एक और अच्छी खबर इसमें यह है कि इकतीस मार्च 2022 तक 55,000 करोड़ रुपया आईएलएफएस बैंकों को और जो उनके बाकी लेंडर्स हैं उनको वापस कर देगा। अब जो कि पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी नवंबर में, जब कहा था कि हम 94,000 करोड़ में से सिर्फ 61,000 करोड़ ही रिकवर कर पाएंगे, जिसमें से 55,000 करोड़ रुपया इकतीस मार्च 2022 से पहले लेंडर्स को वापस कर दिया जाएगा। तो एक बड़ा बूस्ट यहाँ पे पीएसयू बैंक्स, इंडसइंड बैंक, इनको देखने को मिलेगा।